जम्मू कश्मीर में सेना भी आतंकवादियों का विकेट गिराने के इरादे से एक नई रणनीती पर काम कर रही है दरसल जब चुहों का एक बिल बंद कर दिया जाता है तो वो दूसरा बिल बनाने लगते हैं और उसमें अपना ठिकाना बनाने की कोशिश करते हैं यही हाल इस सवक्त जम्मू कश्मीर में छिपे आतंकियों का है कश्मीर घाटी में आतंकियों की कमर सेना ने तोड़ो डाली है तो अब आतंकवादी जम्मू रीजन में अपना ठिकाना बनाने की कोशिश कर रहे हैं खास कर राजोरी और पुंच जिले में जहां पिछले दो साल में सुरक्षा बलो पर आतंकवादी हमले बढ़े हैं दो दिन पहला ही पुंच में सुरक्षा बलो के काफिले पर आतंकवादीयों ने हमले की नाकाम कोशिश की थी आतंकियों ने काफिले पर गोली बारी की थी, हमले के बाद आतंकवादी जंगलों में छिप गए बीते दो दिन से आतंकियों को धूनने के लिए पुंच में बड़ा सर्च ऑपरेशन चल रहा है आतंकियों को धून धून कर उनके अंजाम तक पहुँचाने के लिए सेना और जम्मु कश्मीर पुलिस मिलकर ऑपरेशन चला रहे है पुंच के साथ साथ राजौरी में भी कई आतंकी घटनाई हुई है पिछल साल नवंबर में राजौरी के काला कोट में आतंकियों से सेना की मुढभेड हुई थी इसमें सेना के पांच जवान शहीद हुए थे 21 दिसंबर को राजौरी में आतंकियों ने सेना के काफिले पर हमला किया था इस आतंकी हमले में सेना के चार जवान शहीद हुए थे बीदेसाल राज़ोरी और पुंच में हुई आतंकी घटनाओं में 20 जवान शहीद हो चुके हैं यानि एक चीज़ साफ है कि जम्मू रीजन में अचानक से आतंकीयों की गतिवेदियां काफी बढ़ी है और सेना को फिलहाल यहां नुकसान भी उठाना पड़ा है कश्मीर के बाद अब जम्मू रीजन से आतंक फात के सफाई के लिए सेना ने अब बड़े आउपरेशन की शुरुवात कर दी है सेना के इस ओपरेशन का नाम है ओपरेशन पीर इसका नाम सेना ने ओपरेशन पीर रखा है और ये पीर पीर पंजाल की पहाड़ी का ध्यान में रख करके नाम चुना गया है पीर पंजाल हिमाले की ही एक श्रिंखला है ये पहाड पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर से लेकर हिमाचल प्रदेश तक फैले हुए हैं इस परवत श्रिंखला को छोटा हिमाला भी कहा जाता है यहां के पहाड अधिक्तम 13,000 फीट उचे हैं पीर पंजाल की पहाड़ियों के बीच से ही रावी, चिनाब और जहेलम जैसी नदिया भी बहती हैं पीर पंजाल की पहाड़ियों में काफी घने जंगल हैं पहाड़ियों पर कई गुफाएं और सुरंग हैं जिसका फाइदा आतंकी चिपने के लिए उठाते हैं साथ ही पाकिस्तान इन ही जंगलों के जरिये आतंकीों के गुस्पैट भी करवाता है राज़ौरी और पंज में आतंक के सर्वनाश के लिए अब सेना ने ऑपरेशन पीर शुरू किया है जम्मू कश्मीर में आतंक वाद के खात्मे की नई रणने थी राज़ौरी और पंज में आतंकिों के खिलाफ सेना का बड़ा ओपरेशन आपरेशन पीर अब नहीं बचेंगे आतंकी हाथों में आत्याधुने कहत्यार चप़े चप़े पर नजर और लक्ष्य एक राज़ौरी और पंज में आतंक वाद का सर्वनाश कश्मीर घाटी में आतंकवाद में कमी आई है तो अब आतंकियों ने जम्मो के इलाके में फिर से देहशत बढ़ाने की कोशिशें तेज की ही लेकिन उनकी इस कोशिश को सीना पुचलने में जुट गई है इसके लिए सीना ने आउपरेशन पीर की शुरुबात कर दी है आउपरेशन पीर का मकसद राज़ोरी और पुच से आतंकवाद का जड़ से सफाया है आउपरेशन पीर के तहट राज़ोरी पुच के अलग-अलग इलाकों में तलाशी अभ्यान चलाया जा रहा है इन इलाकों में कहीं सारी ऐसी प्रकरती गुफाओं को देखते हुए सुरक्षाबल लगातार अलग-अलग टेक्नीक का इस्तेमाल जो हैं वो कर रहे हैं अगल-गलग गैजट्स का इस्तेमाल यहां पर किया जा रहा है जिसकी मदद से जो टनल्स हैं उसको भी खंगाला जा रहा है कहीं सारी ऐसी जो सुरंगे हैं उन्हें यहां पर तभावी किया जा रहा है ताकि वो पर्मानेंटली जो आतंकी लगातार जिनका इस्तिमाल करते थे उनके लिए पूरी तरहां से बंद हो जाए आपरेशन पीर की मॉनिटरिंग सेना और पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी कर रहे हैं सेना के नौर्धन कमांड चीफ लेटनिन जनरल उपेंदर दुवेदी ने पिछले दिनों राज़ौरी का दौरा कर जम्मू कश्मीर पुलिस के अधिकारियों के साथ सुरक्षा पर समिक् की थी उस बैठक में तै हुआ था कि जम्मू में आतंकवाद के खात्मे के लिए जनता का भी सहयोग लिया जाएगा सुरक्षा बनों को पुखता जानकारी है कि राज़ौरी और पुंच इलाके में 25 से 30 आतंकवादी एक्टिव है और ये आतंकी राज़ौरी पुंच की पहाड़ियों पर जंगल और सुरंगों में च्छिपे हो सकते हैं इसलिए सुरक्षा बनों ने पुंच के जंगलों और सुरंगों में सर्च आपरेशन चला दिया है ताकि छिपे हुए आतंकी अपने बिलों से बाहर निकले सुरक्षा बलों ने जंगलों में बनी कई सुरंगों को भी तबाह किया है ताकि आतंकी उनका इस्तेमाल ना कर सके सुरक्षा बलों को इन इलाकों में 25 से लेकर 30 आतंकियों की मौझूदगी की खबर है और लगातार उनको ठेर करने के लिए बड़े पैमाने पर उपरेशन जो है वो चलाया जा रहे हैं खास तोर पर जब से इस तरह के इनपूट मिले हैं कि जैशे मौमद और लश्कर अताइबा दो आतंकी संगठनों के करीबन दो से लेकर तीन ग्रूप इन अलाकों में अक्टिव हैं उसके बाद से लेकर सुरक्षाबलों ने इन उपरेशन को और तेज किया है और अभी भी आप देख सकते हैं लगातार एक्स्लूजिव तस्वीरें जी मीडिया आपको दिखा रहा है जहां से ये तस्वीरें साफ तोर पर दश सारे चलिंजिज इन इन इलाकों में हैं आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन में अब सिना की ताकत बढ़ा रहे हैं ये बखतर बंद लाइट स्पेशलिस्ट वहन ये गाडियां बुलिट प्रूफ हैं मुठपेड के दौरान सुरक्षा बनों के लिए आतंकियों के करीब जान आसान होता है इनके पहियों की बनावट के कारण ये पहारी इलाकों और घने जंगलों में भी आसानी से पहुच जाती हैं जाएं